प्रिय छात्रों, आज हम लेखन विभाग के अंतर्गत विज्ञापन लेखन की पुनरावृत्ति करेंगे। विज्ञापन क्या होता है? विज्ञापन लेखन करते समय हमें किन बातों को ध्यान में रखना चाहिए और विज्ञापन के कुछ उदाहरणों को आज हम समझेंगे। आइए सबसे पहले जानते हैं विज्ञापन क्या होता है। विज्ञापन शब्द वि धन ज्ञापन दो शब्दों से मिलकर बनता है। वी का अर्थ होता है विशेष और ज्ञापन का अर्थ होता है सार्वजनिक सूचना। विज्ञापन ग्राहकों को अपनी ओर आकर्षित करके वस्तु को बेचने का एक माध्यम है। विज्ञापन शब्द वी और ज्ञापन दो शब्दों से मिलकर बनता है। किसी वस्तु के बारे में विशेष रूप से सार्वजनिक जानकारी देना ही विज्ञापन कहलाता है। अपने उत्पाद को लक्षित उपभोक्ता तक पहुँचाने के लिए विज्ञापन की आवश्यकता पड़ती है। विज्ञापन किसी वस्तु के क्रय, विक्रय या सेवा से संबंधित सूचना प्रदान करता है। विज्ञापन ग्राहकों को अपनी ओर आकर्षित करके वस्तु को बेचने का एक जरिया होता है। आइए अब जानते हैं विज्ञापन तैयार करते समय हमें किन बातों को ध्यान में रखना चाहिए। तो सबसे पहला, विज्ञापन आकर्षक होना चाहिए। ये विज्ञापन जितना आकर्षक होगा, उपभोक्ता उतने ही उस वस्तु की ओर आकर्षित होते हैं। तो पहला, विज्ञापन आकर्षक होना चाहिए। दूसरा, विज्ञापन को लिखते समय कम शब्दों का उपयोग कर अधिक प्रभावशाली तरीके से प्रदर्शित करने की कोशिश करनी चाहिए। ठीक है, विज्ञापन लिखते समय हमें यह ध्यान रखना चाहिए कि हम कम शब्दों में अपनी बातों को अधिक प्रभावशाली तरीके से प्रदर्शित कर सकें। ठीक है, तो विज्ञापन में कम शब्दों के माध्यम से प्रभावशाली तरीके से अपनी बात प्रदर्शित करने की कोशिश करनी चाहिए। तीसरा, छोटे-छोटे वाक्यों का प्रयोग करना चाहिए। ठीक है, विज्ञापन में बड़े वाक्यों का प्रयोग नहीं करना चाहिए, वाक्य छोटे बनाने चाहिए। चौथा, भाषा रोचक होनी चाहिए। विज्ञापन की भाषा जितनी रोचक होगी, लोग उतने ही उसकी तरफ आकर्षित होंगे। तो भाषा रोचक होनी चाहिए।
पांचवा, संदेश स्पष्ट होना चाहिए। ठीक है, विज्ञापन के माध्यम से हम जो जानकारी देना चाहते हैं, वह स्पष्ट होनी चाहिए। छठा, कोई पंक्ति ऐसी लिखनी चाहिए जो स्लोगन की तरह हो और ध्यान आकर्षित करके याद रह जाने वाली हो। ठीक है, हमें विज्ञापन लेखन में कोई पंक्ति ऐसी अवश्य लिखनी चाहिए जो स्लोगन की तरह हो। ठीक है, ऐसी पंक्ति जो तुक वाली हो। ठीक है, तो ऐसी पंक्ति लोगों को अक्सर याद रह जाती है और वह लोगों का ध्यान आकर्षित करती है। तो विज्ञापन में स्लोगन की तरह पंक्ति अवश्य लिखनी चाहिए। सातवां, विज्ञापन में किसी चित्र या रेखा चित्र का प्रयोग करना चाहिए। या जिस वस्तु का हम विज्ञापन बना रहे हैं उससे संबंधित चित्र या रेखा चित्र का प्रयोग अवश्य ही करना चाहिए। आठवां, जिस विषय के बारे में हो उसकी विशेषताओं, महत्व को बताने वाले हों। विज्ञापन हम जिस भी विषय के बारे में बता रहे हैं उसकी विशेषताओं और महत्व को स्पष्ट रूप से बताने वाले होने चाहिए। नवा, विज्ञापन को बॉक्स में प्रस्तुत करना चाहिए। इससे विज्ञापन अधिक प्रभावशाली लगता है। ठीक है, विज्ञापन को एक बॉक्स में प्रस्तुत करना चाहिए, इससे विज्ञापन बहुत प्रभावशाली लगता है। दसवां, विज्ञापन को प्रभावशाली बनाने के लिए रंगों का प्रयोग भी किया जा सकता है। विज्ञापन आकर्षक लगे, प्रभावशाली लगे, इसके लिए रंगों का प्रयोग भी किया जा सकता है। ग्यारहवां, विज्ञापन के लेआउट में संतुलन होना चाहिए। ठीक है, अभी जैसे मैंने बोला कि विज्ञापन को बॉक्स के अंदर प्रस्तुत करना चाहिए, तो बॉक्स के अंदर जो हम चित्र बना रहे हैं, जो हम लिख रहे हैं, उसके लेआउट में संतुलन होना चाहिए। ऐसा ना हो कि बॉक्स का एक हिस्सा भरा हुआ लगे और एक हिस्सा खाली ही रह जाए। तो विज्ञापन के लेआउट में संतुलन होना चाहिए। आइए अब जानते हैं विज्ञापन में प्रयुक्त होने वाले प्रेरक वाक्य। ठीक है, विज्ञापन को आकर्षित बनाने वाले कुछ प्रेरक वाक्य हम यहाँ पर देखते हैं। तो पहला, धमाका सेल। दूसरा प्रेरक वाक्य है, जल्दी कीजिए। तीसरा, मौके का लाभ उठाएँ। चौथा, पहले आओ पहले पाओ। पांचवा, सौ प्रतिशत सुरक्षा की गारंटी।
छठा, ऐसा अवसर फिर नहीं मिलेगा। सातवां, ऑफर सीमित समय के लिए। आठवां, सौ प्रतिशत सफलता की गारंटी। नौवां, आपके शहर में पहली बार। ठीक है, तो इस तरह के प्रेरक वाक्य भी हम उपभोक्ताओं को आकर्षित करने के लिए अपने विज्ञापन में लिख सकते हैं। ठीक है, तो विज्ञापन के अनुसार हम किस विषय से संबंधित विज्ञापन बना रहे हैं उसके अनुरूप ही प्रेरक वाक्य का प्रयोग करना चाहिए। आइए अब विज्ञापन लेखन के कुछ उदाहरणों को देखते हैं। तो पहला उदाहरण है, नेत्रदान का महत्व समझाते हुए विज्ञापन तैयार कीजिए। हमें एक ऐसा विज्ञापन बनाना है जिसमें नेत्रदान का महत्व बताया गया हो। आइए देखते हैं। यहाँ पर विज्ञापन के लिए हमने पहले एक शीर्षक दे दिया, नेत्रदान महादान। ठीक है, फिर एक वाक्य स्लोगन की तरह दे दिया, नेत्रदान मर के भी जिंदा रहने का अनमोल वरदान है। फिर नेत्रदान का महत्व बताते हुए कुछ वाक्य यहाँ पर लिखे हैं। पहला है, मृतक देह कुछ नहीं खोती, नेत्रदान से मिले नई ज्योति। के महत्व भी बता रहा है, साथ ही स्लोगन की तरह भी है। दूसरा है, मरणोपरांत भी आपकी आंखें किसी का जीवन रोशन कर सकती हैं। अगला महत्व बता रहे हैं, आइए नेत्रदान का संकल्प लें, किसी के अंधकारमय जीवन को उजाले से भरें। यहाँ पर हम नेत्रदान का संकल्प लेने की बात कर रहे हैं। फिर आओ नेत्रहीनों को अपनी आंखों से दुनिया दिखाएं। उसके बाद नेत्रदान हेतु कहाँ संपर्क कर सकते हैं उसका विवरण दिया है। नेत्रदान हेतु संपर्क करें जीवन ज्योति नेत्रदान संस्था, मोबाइल नंबर आठ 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 नौ तीन चार और आगे क्रॉस या ज़ीरो आप लगा सकते हैं। ठीक है, तो इस तरह से ये एक सार्वजनिक जानकारी देते हुए विज्ञापन तैयार किया गया है। जनजागृति का विज्ञापन है, नेत्रदान से संबंधित विज्ञापन।
अगला उदाहरण देखिए, शॉपिंग डॉट कंपनी की ओर से ऑनलाइन खरीदारी के बारे में जानकारी देते हुए विज्ञापन तैयार कीजिए। तो कंपनी ऑनलाइन खरीदारी के लिए लोगों को प्रेरित करते हुए विज्ञापन तैयार करवाना चाहती है। आइए देखते हैं विज्ञापन किस तरह से बनेगा। तो जैसा बताया था कि हमें कोई एक वाक्य ऐसा लिखना चाहिए जो स्लोगन की तरह हो, उसके साथ ही जिस वस्तु या जिस सेवा के लिए विज्ञापन बना रहे हैं उसका नाम होना चाहिए, चित्र रेखा चित्र होनी चाहिए, उस वस्तु की विशेषताओं को बताने वाला होना चाहिए और संपर्क पता के बारे में भी जानकारी होनी चाहिए। तो यहाँ पर कंपनी का नाम दिया है शॉपिंग डॉट कॉम। ठीक है, ऑनलाइन शॉपिंग कंपनी है शॉपिंग डॉट कॉम। एक स्लोगन की तरह वाक्य दिया है, अब घर बैठे बैठे लीजिए शॉपिंग का मज़ा। ठीक है, ज़िंदगी के मज़े उड़ाइए, समय बचाइए। अब उसके बाद कंपनी की विशेषताओं को बताते हुए कुछ यहाँ पर बिंदु दिए गए हैं। आधुनिकता की दौड़ में चलिए शॉपिंग डॉट कॉम के संग। इसमें जो उसकी महत्वपूर्ण जानकारी दी गई है, cash on delivery, customer friendly policy, अच्छे उत्पाद, अन्य चार्ज नहीं, गारंटी युक्त। ठीक है, बस क्लिक कीजिए और ऑनलाइन का मज़ा लीजिए। तीन से चार दिन में डिलीवरी, आकर्षक ऑफर्स, पैसे व समय की बचत, मनपसंद वस्तु चुनिए और तुरंत ऑर्डर कीजिए। इसके अलावा जानकारी के लिए, अधिक जानकारी के लिए लॉगिन कीजिए शॉपिंग डॉट कॉम। ठीक है, तो इस तरह से किसी वस्तु की विशेषता बताते हुए विज्ञापन तैयार किया जाता है। विज्ञापन से संबंधित कुछ अभ्यास कार्य यहाँ पर दिया है जो आप सभी को करना है। पहला प्रश्न है, अपने विद्यालय की संस्था पहरेदार की ओर से जल का दुरुपयोग रोकने का आग्रह करते हुए लगभग तीस शब्दों में एक विज्ञापन का आलेख तैयार कीजिए। यह भी जन जागृति का विज्ञापन है। आपके विद्यालय की संस्था पहरेदार, उसकी ओर से जल के दुरुपयोग को रोकने का आग्रह करते हुए विज्ञापन बनाना है।
दूसरा प्रश्न है, आप अपनी दुकान किराए पर देना चाहते हैं, इससे संबंधित विज्ञापन का आलेख 25 से 30 शब्दों में तैयार कीजिए। ठीक है तो यहाँ पर किराए पर दुकान देनी है, आपकी दुकान है जिसे आप किराए पर देना चाहते हैं, उससे संबंधित विज्ञापन तैयार करना है। तो बच्चों, मैं उम्मीद करती हूँ कि विज्ञापन किस तरह से बनाया जाता है, विज्ञापन बनाते समय किन बातों को ध्यान में रखना चाहिए, ये सब आपको समझ में आया होगा और उन बातों को ध्यान में रखते हुए आप ये अभ्यास कार्य करेंगे। धन्यवाद।